poly house लगाने से पहले भारतीय किसानों के मन में सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि poly house में अगर नुकसान होगा तो हमें कितना नुकसान होगा, क्योंकि अधिकतर हम ये अफवाह सुनते रहते हैं कि भैया उसने poly house लगाया था उसे उतना नुकसान हो गया, उसने poly house लगाया था उसको इतना नुकसान हो गया। और ऐसी बहुत सारी वीडियो आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और यूट्यूब पर मिल जाएंगी जहां पर poly house के नुकसान का पूरा विवरण और पूरा चिट्ठा आपको दिखा दिया जाता है। हमारे भारतीय किसानों को अंदर से निगेटिव कर दिया जाता है और हमारे भारतीय किसान नई टेक्नोलॉजी को नहीं अपनाते हैं और poly house करने से पीछे हट जाते हैं। तो poly house में कितना नुकसान होता है, नुकसान होता तो कहां पर होता है, फायदा इसमें कितना हो सकता है और किस प्रकार से इसकी सब्सिडी लेनी है और इसका स्ट्रक्चर किस प्रकार से तैयार किया जाता है, तो सारी जानकारी आपको डिटेल्स में मिलने वाली है और हम इसमें आपको पूरी जानकारी देंगे। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, हमारे भारत में होता क्या है, हमारे भारत में कॉपी और पेस्ट यहाँ के लोग करते हैं। मतलब किसी ने अगर कोई निगेटिविटी की वीडियो डाल दी तो कुछ यूट्यूबर ने अपनी वीडियो को चलाने के लिए वहां से कुछ कॉन्सेप्ट उठाया और वह यूट्यूब पर वैसा की वैसा ही पेस्ट कर दिया। तो उससे क्या होता है, एक वीडियो में अगर किसी ने कुछ गलत बोल दिया वो उसके ऊपर दस वीडियो बन जाती हैं और उसे हमारे भारत के किसान देखते हैं और वो फार्मिंग करने से फिर बचते हैं। मतलब poly house farming में उनको नुकसान लगने लगता है। मगर दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस सबसे पहले हमें ध्यान देने वाली बात क्या है, अगर आप poly house farming करना चाहते हैं। देखिए, poly house farming में उन लोगों को नुकसान होता है जो प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं करते हैं, जिनको नहीं पता होता कि poly house farming में किस प्रकार से खेती करनी है, किन किन चीजों का ध्यान रखना है, कौन सा उसमें बीज लगाना है, ऐसी बहुत सारी चीजें आपको उसमें आनी चाहिए। तो मैं आपको बता देता हूं। देखिए, सबसे पहले अगर आप poly house farming करना चाहते हैं तो आप ट्रेनिंग लीजिए, उसके बाद आप अपना poly house farming शुरू करिए। देखिए, जब आप वहां पर ट्रेनिंग लेंगे तो आपको समझ में आएगा कि आपने उसमें क्या-क्या सीखा। जो, जो ट्रेंड फार्मर नहीं है उनको जो नुकसान होता है वो इस वजह से होता है। सबसे पहली बात, जो ट्रेंड फार्मर है उसको पता होगा कि तापमान कैसे मेंटेन करना है अपने poly house का, poly house का स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए। जब आप poly house farming कर रहे हैं तो आपको किस समय पर कौन सी मेडिसिन, कौन से पेस्टिसाइड और किस प्रकार की दवाओं का प्रयोग करना है, ये एक ट्रेंड फार्मर को पता होता है। आप जब poly house farming करते हैं, जो ट्रेंड फार्मर है उसको पता होता है कि किस समय पर कितनी सिंचाई करनी है, कौन सी फसल में कितना पानी लगाना होता है, ये सारी जानकारी एक ट्रेंड फार्मर को पता होती है। सबसे इंपॉर्टेंट होता है सही सीड्स का प्रयोग करना, यानी कि अच्छे उच्च गुणवत्ता वाले बीजों का प्रयोग करना अपने poly house farming में। क्योंकि दोस्तों जो हम ओपन में सब्जियां उगाते हैं, ओपन में जो भी हम फ्रूट्स लगाते हैं और जो poly house में लगाते हैं उसमें थोड़ा सा अंतर होता है। हमारे देश की एग्रीकल्चर साइंटिफिक टेक्नोलॉजी के द्वारा जो बीज बनाए गए हैं poly house के लिए वो थोड़े से अलग होते हैं, उनके फल भी ज्यादा आते हैं और वो नॉर्मल बीज से थोड़ा अलग होता है। जो एक नॉर्मल बीज होता है आप उसको सनलाइट में डायरेक्ट उगाएंगे तो वो उग जाएगा, जबकि poly house वालों को अगर आप सनलाइट में उगाते हैं तो उसकी अच्छी ग्रोथ नहीं होगी, उसकी poly house के अंदर ही अच्छी ग्रोथ होती है। poly house farming करने के लिए आपको ट्रेंड होना बहुत जरूरी है। इसी प्रकार से आप लॉस से बच सकते हैं और आप बेनिफिट में जा सकते हैं। दोस्तों अब देख लेते हैं पॉली हाउस जो स्ट्रक्चर है वो आपको कैसे तैयार करना है। वैसे तो देखिए जो भी पॉली हाउस बनाने वाले होते हैं वो कारीगर अलग ही होते हैं, उनको सारी जानकारी होती है, मगर सबसे पहले आपको एक सही जगह का चुनाव करना है। सही जगह का चुनाव किस प्रकार से, जहां पर आपको पानी की व्यवस्था हो, आप अपनी फसल में पानी दे सकें, लाइट की फैसिलिटी हो ताकि आप वहां पर काम करते हैं, मोटर वगैरह चलाते हैं तो उसके लिए आपको इलेक्ट्रिसिटी इजीली अवेलेबल हो जाए। और दोस्तों जिस जमीन पर आप लगा रहे हैं वो समतल होना चाहिए ताकि आपको लैंड डेवलपमेंट में ज्यादा खर्चा ना आए। तो समतल जमीन पर आप कोशिश करें। अगर पहाड़ी क्षेत्र में चाहते हैं तो पहाड़ी क्षेत्र में थोड़ा सा खर्चा ज्यादा आ जाता है, पर वहां पर जो सब्जियां उगाई जाती हैं, जो फ्रूट्स उगाए जाते हैं, उनकी मार्केट में कॉस्ट भी बहुत ज्यादा होती है। जैसे पहाड़ों पर स्ट्रॉबेरी उगाया जाता है और पहाड़ी नींबू होता है, और ऑफ सीजन में जैसे खीरा वहां पर उगाते हैं, नाशपाती भी वहां पर उगाते हैं ऑफ सीजन में, एप्पल वगैरह, तो उनकी मार्केट में कॉस्ट भी ज्यादा आती है और उसी प्रकार से पॉली हाउस बनाने में खर्चा भी ज्यादा आता है। दोस्तों जब आप पॉली हाउस बनाते हैं तो आपको शुरुआत में 500 स्क्वायर मीटर का ही बनाना है ताकि आपका जो लर्निंग टाइम है वो अच्छे से आपका उसमें बीत जाए और आप उसमें 6 महीने से लेकर के 1 साल तक आपका उसमें लर्निंग टाइम अच्छे से बीत जाए और आप अच्छे से उसमें सीख पाएं, क्योंकि उसमें एक्सपीरियंस होना बहुत जरूरी है और आप अपने एक्सपीरियंस से ज्यादा अच्छे से सीख पाएंगे। फिर आप 500 स्क्वायर मीटर से बढ़ा करके 4000 स्क्वायर मीटर का तक का पॉली हाउस बनवा सकते हैं और 4000 स्क्वायर मीटर मतलब एक एकड़, और एक एकड़ में 15 से 20 लाख रुपए की लगभग कमाई होती है सालाना। दोस्तों दोस्तों अब देख लेते हैं अगर आप पॉली हाउस बनवाना चाह रहे हैं तो उसमें खर्चा कितना आएगा। देखिए मैं आपको बता दूं, पॉली हाउस बनाने के लिए एक मीटर में 750 रुपए से लेकर के 1000 रुपए का खर्चा आता है। तो दोस्तों अगर आप शुरुआत में 500 स्क्वायर मीटर का बनाते हैं तो उसमें आपको अगर मल्टीप्लाई हम 750 से कर दें तो लगभग खर्चा जो आएगा वो आएगा तीन लाख पिछहत्तर हजार रुपए। अगर हम बात करें 1000 मीटर की तो 1000 मीटर में सात लाख पचास हजार रुपए का लगभग खर्चा आएगा। भारत में अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग प्रकार की कॉस्ट आ सकती है, मैंने लगभग ये आपको बता दिया है। और आप जब इसको बनाएंगे तो आपको बहुत अच्छी सब्सिडी भी मिलती है। डिपेंड करता है आप भारत के किस राज्य में रहते हैं, किस जगह पर रहते हैं, यानी कि आप पहाड़ पर रहते हैं या प्लेन में रहते हैं, और आप कौन सी कास्ट में आते हैं, S C, S T, O B C या जनरल कास्ट, इसके ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपको लोन कितना मिलेगा, आपको सब्सिडी कितनी मिलेगी। दोस्तों अब देख लेते हैं पॉली हाउस फार्मर को सब्सिडी कितनी मिल सकती है। देखिए मैं आपको बता दूं, देश के अलग-अलग राज्यों में पहाड़ के हिसाब से और प्लेन के हिसाब से और कास्ट के हिसाब से सब्सिडी दी जाती है, मगर कम से कम जो सब्सिडी मिलती है वो 50% मिलती ही मिलती है, चाहे वो पहाड़ का हो, प्लेन का हो या किसी भी कास्ट का हो। अ-, अगर हम मैक्सिमम की बात करें तो 90% तक सब्सिडी दी जाती है। अलग-अलग राज्यों में सब्सिडी अलग-अलग हिसाब से मिलती है। दोस्तों अब देख लेते हैं पॉली हाउस फार्मिंग में अगर सब्सिडी लेना चाहते हैं तो हमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए। सबसे पहले देखिए आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड, जाति प्रमाण पत्र, स्थायी प्रमाण पत्र और आय प्रमाण पत्र और आपका फोटो, पासपोर्ट साइज फोटो चाहिए और आप जिस लैंड पर लगाना चाहते हैं उसके आपको डॉक्यूमेंट्स, खाता खतौनी जो भी होता है वो आपको चाहिए। जब आप ये रिपोर्ट बैंक में सबमिट कर देंगे, अपने पेपर्स बैंक में सबमिट कर देंगे, तो वहां से वैल्यूटर आते हैं, यानी कि वहां का जो बैंक मैनेजर है, फील्ड बैंक मैनेजर, वो आपके क्षेत्र में आपके पॉली हाउस पर आएंगे जहां पर आप बना रहे हैं। वहां पर उसकी वैल्यू देखेंगे कि वास्तव में जो आप इतनी सब्सिडी लेना चाह रहे हैं कि वास्तव में वो उस लायक है, उतनी वैल्यू आप उसमें लगा रहे हैं। ये वैल्यू बैंक में सबमिट कर दी जाएगी। उसके बाद आपको डेढ़ से दो महीने के अंदर जब आपका पॉली हाउस कंप्लीट हो जाएगा, उसके डेढ़ से दो महीने के बाद आपको आपकी सब्सिडी मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपका खर्चा लगभग नौ लाख रुपए आता है, फिफ्टी परसेंट मानकर चलिए, चार लाख रुपए समथिंग आपको उसमें मिल जाएगा। चार साढ़े चार लाख रुपए आपको इजीली उसमें मिल जाता है सब्सिडी, जो आसपास के हमारे जान पहचान में लोगों को मिली है। तो 50% सब्सिडी आपको हर हाल में मिलनी ही मिलनी है। अगर मैं एक एकड़ की बात करूं तो एक एकड़ में अगर आप पूरे में poly house farming करते हैं तो आपको 16 लाख रुपए की सब्सिडी मिल सकती है। दोस्तों, लगभग मैं आपको बता रहा हूं, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है राज्य सरकार के अनुसार। कुछ किसानों के दिमाग में कंफ्यूजन होता है कि poly house farming और हाइड्रोपोनिक फार्मिंग में क्या अंतर होता है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, दोनों ही पॉली हाउस के अंदर किए जा सकते हैं। मतलब पॉली हाउस यानी कि एक पॉलीथीन का बना हुआ काफी बड़ा घर जिसके अंदर हम फार्मिंग करते हैं। मगर पॉली हाउस के अंदर जो फार्मिंग करते हैं वो नॉर्मली हम मिट्टी के अंदर लगाते हैं, मतलब मिट्टी में पौधे रुपाई की जाती है। मगर हाइड्रोपोनिक फार्मिंग में ऐसा नहीं होता। हाइड्रोपोनिक फार्मिंग में पॉली हाउस के अंदर पाइप, जो पाइप होते हैं उनकी कुछ फिटिंग की जाती है, मतलब काफी लंबे लंबे पाइप का सिस्टम बनाया जाता है, उसके अंदर फिर पानी छोड़ा जाता है। उस पानी में कुछ पंद्रह से बीस प्रकार के कुछ एलिमेंट होते हैं, वो उसके अंदर डाले जाते हैं जो पेड़ पौधों के लिए जो पोषक तत्व का काम करते हैं। तो पेड़ पौधे अपना न्यूट्रिशन मिट्टी से नहीं लेते हैं हाइड्रोपोनिक फार्मिंग में, उस पानी से लेते हैं। तो कुछ इस प्रकार से हाइड्रोपोनिक फार्मिंग की जाती है। पॉली हाउस और हाइड्रोपोनिक फार्मिंग में काफी अंतर होता है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। इस प्रकार की बहुत सारी जानकारी फार्मिंग से रिलेटेड और भी बहुत सारी जानकारी हम इस चैनल पर डालते रहते हैं। इस प्रकार की वीडियो के लिए जुड़े रहिए To Desi के साथ। फिर से मिलेंगे इसी प्रकार से नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए सबको धन्यवाद।